नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज हमारी डिस्कशन रहेगी admission in MBBS in USSR countries, जहाँ जिनको हम CIS कंट्रीज़ कहते हैं, जहाँ जिनको हम रशियन कंट्रीज़ कहते हैं, उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। बच्चों का एग्ज़ाम तेरह को ऑलरेडी हो चुका है, तेरह ऑफ सितंबर को, और 80 से लेकर 85 परसेंट बच्चों अपेयर्ड हुए थे इस NEET Exam में, क्योंकि टोटल पंद्रह लाख सतानवे हज़ार बच्चों ने इसका एग्ज़ाम दिया था। तो अभी रिज़ल्ट भी बहुत जल्द इसका डिक्लेयर होने वाला है और बच्चे अभी ऑलरेडी उन्होंने अपना चेक करना स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि आंसर की भी बहुत सारे लोगों ने Social Media के ऊपर डाल दी है कि नीट के जो भी एग्ज़ाम हुआ था, तो बच्चों ने एस्टिमेट भी लगा लिया है कि मेरे 300 आएंगे, मेरे 500 आएंगे, इस बार की कट ऑफ क्या रहेगी। तो बच्चों ने भी अपनी असेसमेंट लगानी स्टार्ट कर दी हुई है। तो हर एक वीडियोस में मैं बार बार बता रहा हूँ कि हमारे जो सर्विस चार्जेस है वो कंपेरेटिवली कॉम्पिटिटिव रहेंगे जितने भी हमारे कंसल्टेंट हैं। तो अभी एक एग्ज़ाम हुआ था फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट एग्ज़ाम, जो हमारे international students MBBS foreign country से करके आए हैं, तो उसमें जो सक्सेसफुल रेट है बहुत ही निग्लिजिबल रहा इस बार। I think one thousand something बच्चे ही पास कर पाए थे और अठारह हज़ार बच्चे उसके अंदर अप्रोक्स अपेयर्ड हुए थे। तो क्योंकि उसके अंदर 50 परसेंट से 50 परसेंट मार्क्स बच्चे को लेने पड़ते हैं, उसकी भी मैंने वीडियो एक दो दिन पहले अपने चैनल के ऊपर डाली थी। तो जो फेलियर हो गए बच्चे, उनको भी डिमोरलाइज होने की ज़रूरत नहीं है, वो अपनी प्रिपरेशन करें तो next time they will clear the exam. जो फेलियर होता है वही सक्सेस होता है। पहले भी मैंने बताया था, अभी भी मैं बता रहा हूँ आपको। तो अभी हम बात करेंगे बारह कंट्रीज़ हैं जो रशिया से स्प्लिट हुई थी, जिसको हम CIS कंट्रीज़ कहते हैं, कॉमनवेल्थ इंडिपेंडेंट स्टेट हैं जहाँ USSR। तो उनके अंदर कौन कौन सी है हमारे पास, जैसे अर्मीनिया आ गया। अर्मीनिया में एक तो पर्सन की मोनोपोली है वहाँ पे, वो तो कहता कि मैं ये इतने चार्जेस चाहिए, वहाँ की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं I will not tell in the video. तो अगर आप उसमें भी एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनसे मैं तो हाथ पैर जोड़ रहा हूँ सर से भी, जो उसके एक्सक्लूसिव रिप्रेजेंटेटिव हैं, अगर वो मुझे अच्छा प्राइस दे देंगे तो उस यूनिवर्सिटी को भी मैं ज़रूर प्रमोट करूँगा, क्योंकि वो कहता है कि मैं तो इतने चार्जेस लूँगा, इसलिए मेरा कॉन्शियस अलाउ नहीं करता कि मैं बच्चे से इतने चार्जेस पैसे चार्ज करूं। वो भी मेरी शायद वीडियो देख रहे होंगे। तो वहाँ पर और भी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ है उसके पैरेलल की, गवर्नमेंट की, तो अगर आप उनमें भी एडमिशन लेना चाहते हैं तो Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। अर्मीनिया में मैंने बहुत बार विजिट फिजिकली किया हुआ है, वहाँ पर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी हैं, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ भी हैं। बस यहाँ पर बच्चे बहुत ज़्यादा जाते हैं तो फिर बच्चे देखते हैं बाकी भी कि हम उसी यूनिवर्सिटीज़ में जाएं, तो उसके पैरेलल की भी यूनिवर्सिटीज़ दे सकता हूँ, आप अपने सर्विस चार्जेस भी बचा सकते हैं।
तो अर्मीनिया की अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो Crown Immigration आपकी इजीली सॉल्व कर सकता है। उसके बाद फिर अजरबैजान, अजरबैजान में भी एक यूनिवर्सिटी है वहाँ की गवर्नमेंट की, अगर आपने वहाँ पर जाना है तो उसका भी जो एक्सक्लूसिव एग्रीमेंट है, कोई यूके की पार्टी है, यूके में कोई उसका रिप्रेजेंटेटिव है, उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। और मैं बच्चों से या पेरेंट्स से ये भी रिक्वेस्ट करूँगा कि जब भी आपने किसी भी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना है, एटलीस्ट आप उसको कंपेयर करें, एटलीस्ट आप नेट में फाइंड आउट करें, उसके बाद आप अपना डिसीज़न लें। ऐसा नहीं है कि उसके पांच बच्चे गए थे तो वो पांच बच्चों की आपको वीडियो दिखा दी, आपके अंदर मोटिवेशन आ, आ गया। अपना माइंड ज़रूर लगाएं, अपना दिल मत लगाएं, माइंड से सोचें, दिमाग से, फिर जाकर डिसीज़न लें। तो उसमें भी आपने जाना है तो वहाँ की जो यूनिवर्सिटी की फ़ीस है, ड्यू टू एक्सक्लूसिव एक ही बंदे के साथ एग्रीमेंट है, मोनोपोली है, तो वहाँ पर पचहत्तर सौ डॉलर की फ़ीस है, जो इंग्लिश टॉट प्रोग्राम है अजरबैजान, जिसकी बाकू कैपिटल है, अर्मीनिया की जरेवान है। तो उसके बाद फिर बेलारूस, बेलारूस के अंदर भी मोनोपोली है, वहाँ का एक कंसल्ट है पर्सन, मैं नहीं डिस्क्लोज़ करूँगा, वो एक ही यूनिवर्सिटीज़ के ही गुण गाते रहते हैं कि इसी में भेजें। उनसे भी मैंने हाथ पैर जोड़े हैं, सर मेरे लिए तो चार्ज कम करिए क्योंकि मैं इतना बच्चे से नहीं ले पाऊँगा। मैंने उनको बताया कि मुझे सिर्फ सेवेंटी फाइव थाउजेंड तक की हम सर्विस चार्जेस ले सकते हैं, उसके अंदर हम बच्चे को वीज़ा, उसका एडमिशन सारा कुछ करवा कर देंगे, वो भी मैं चार्जेस जब बच्चे का एडमिशन हो जाएगा इन कंट्रीज़ के लिए, अर्मीनिया और अजरबैजान। बट वो कहते हैं कि वहाँ पर भी पंद्रह सौ डॉलर देने पड़ेंगे, तो फिर मेरा कॉन्शियस अलाउ नहीं करता, मैं कहा पंद्रह सौ डॉलर किस चीज़ के दें हम वहाँ पर, तो उसको भी मैं रिकमेंड तो नहीं करता हूँ, फिर भी अगर वो मुझे अच्छा प्राइस देते हैं तो मैं उस यूनिवर्सिटीज़ को ज़रूर बच्चों तक लेकर आऊँगा। तो जो चीज़ है मैं खुल के बताता हूँ जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, क्योंकि हम भी इस इंडस्ट्रीज़ में बैठे हुए हैं, ये तो एक एक कंट्रीज़ को लेकर बैठे हैं, एक एक यूनिवर्सिटीज़ को लेकर बैठे हुए हैं, हम तो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यूएसए हो गया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, कनाडा, ऐसी कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वहाँ से हमें कमीशन आता है। इवन कनाडा की मेरी बहुत सारी वीडियोज़ है मेरे चैनल के ऊपर देखें, हम फ्री में वहाँ पर वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ में और कॉलेजेस में बच्चों का एडमिशन ऑर्गेनाइज करते हैं। यहाँ पे वीज़ा के भी कोई भी चार्जेस नहीं, टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट मैं बच्चों का एडमिशन और वहाँ का जो वीज़ा है प्रोसेस करता हूँ, क्योंकि कमीशन ही मुझे वहाँ से सत्तर पचहत्तर हज़ार रुपये आ जाता, तो देन तो मुझे क्या ज़रूरत है कि और मैं दो दो लाख, तीन तीन लाख या पाँच पाँच लाख रुपया लूँ MBBS के नाम पर। चलो, तो उसके पैरेलल की मैं बेलारूस के अंदर भी आपको यूनिवर्सिटी प्रोवाइड कर सकता हूँ जो कि उससे बेटर हो सकती है, इवन उससे पुरानी हो सकती है या उसके पैरेलल की हो सकती है, तो उसमें जो उसकी ट्यूशन फीसेस भी कम हो सकती है, आपके सर्विस चार्जेस भी बच सकते हैं। तो अगर आप उसमें भी एडमिशन लेना चाहते हैं, वो कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं, चाहे अजरबैजान है, चाहे अर्मीनिया है, चाहे बेलारूस है, तो वो।
यूनिवर्सिटीज़ की इंफॉर्मेशन मैंने अपने Whatsapp ग्रुप के अंदर डाल दी है। वो कौन से Whatsapp ग्रुप के अंदर डाल दी है, जो कि मैंने एक ग्रुप क्रिएट किया हुआ है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगाया है, क्योंकि आने वाले टाइम में मैं उसमें वर्ल्ड मेडिकल जो भी न्यूज़ रहेंगी आइदर इंडिया की और फॉरेन कंट्रीज़ के उसके अंदर डालूंगा। तो ये भी इंफॉर्मेशन मैंने उस ग्रुप के अंदर डाल दी है। अगर आप उस ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है। अजरबैजान हो गया, आर्मीनिया हो गया, बेलारूस हो गया, तो फिर हमारे पास आता है जॉर्जिया। जॉर्जिया के अंदर भी एक यूनिवर्सिटी की मोनोपोली है वहाँ पर। उनको भी बड़ी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि सर सोचिए हमारा भी, हमने भी बच्चे भेजने हैं। कहते यार ये कहाँ से आके वीडियो बना बना के लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं, और फिर क्या कहते हैं कि यार ये तो इस बहाने से आपको फिर भेज देगा उस कंट्री के अंदर। मैंने फिर बता दिया जो आपकी रिक्वायरमेंट होगी मैं उसी कंट्री में आपको भेजूंगा, और कभी भी आपका केस ये लेकर नहीं कहूँगा कि आपको मैं यूके भेजूंगा MBBS करने के लिए, ऑस्ट्रेलिया भेजूंगा MBBS करने के लिए। जितनी भी मेरी टॉप टेन कंट्रीज़ की वीडियोज़ हैं आप उनको देख लीजिए। हर एक वीडियोज़ में मैं बार बार ये बता रहा हूँ उनके एंट्रेंस एग्जाम्स हैं, चाहे आप रोमानिया की देखिए, चाहे शेंगन कंट्रीज़ की देखिए, चाहे जो टॉप टेन कंट्रीज़ है उसकी देख लीजिए। उसमें हर एक वीडियोज़ में बार बार कुछ चीज़ें मैं वार्निंग दे रहा हूँ। क्या वार्निंग दे रहा हूँ कि अगर आपने इन कंट्रीज़ का प्रोसेस करना है एटलीस्ट मुझे एक साल पहले मिले और साथ में एंट्रेंस एग्जाम आपको क्लियर करने पड़ेंगे, देन मैं आपकी हेल्प कर पाऊंगा। ऐसा नहीं है कि आपका केस मैं झूठ बोल के उन कंट्रीज़ में रजिस्टर करूंगा और बाद में कहाँ भेज दूंगा, भेज दो यूक्रेन, ऐसा बिल्कुल नहीं करूंगा। आपका कंसेंट लेने के बाद, आपको पूरी इंफॉर्मेशन देने के बाद, आप उसके पूरे पैरामीटर चेक करने के बाद you will take the decision कि मेरे बच्चे का पांच कंट्री में प्रोसेस करें, लेकिन मेरी फीस दस से पंद्रह हज़ार ही रहेगी एडवांस में। मैं पांच कंट्री में प्रोसेस करूंगा अपने बच्चे का, आपके बच्चे का, लेकिन एग्जाम आपके बच्चे को ही उस उन कंट्रीज़ के क्लियर करने पड़ेंगे। तो जॉर्जिया में भी जाना है तो जॉर्जिया में भी हम आपके बच्चों को भेज सकते हैं, हमारे वहाँ के भी चार्जेस कम रहेंगे। तिब्लिसी उसकी कैपिटल है। उसके बाद हमारे पास आ जाता है कजाकिस्तान। कजाकिस्तान की अगर आपने जाना है तो कजाकिस्तान में भी हमारे पास पांच यूनिवर्सिटीज़ हैं। वहाँ की अल-फरेबी यूनिवर्सिटी जो मेन कजाक नेशनल यूनिवर्सिटी है उसमें भी एडमिशन लेना है। मैंने फिर बता दिया आ हमारे जो सर्विस चार्जेस है पंद्रह सौ डॉलर तक के हैं। Even it is also negotiable. आप क्या चाहते हैं वो हम करके देंगे। आप कहेंगे सर मेरे बच्चे को फ्री में भेजें, ना सर्विस चार्ज लें, मेरी ये प्रॉब्लम है, मैं आपके बच्चे को फ्री भी भेज सकता हूँ, हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि और काम हमारे चल रहे हैं। डिपेंड है आप क्या चाहते हैं। एक बार हमारी सर्विस लेकर देखें सर, आपको फिर जजमेंट आएगी। ऐसी वीडियोस वही बना पा बनाएंगे जो एक्चुअली ऑन ग्राउंड काम कर रहे हैं। तो ये बारह कंट्रीज़ के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ। इन कंट्रीज़ में जाना है तो Crown Immigration आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प कर सकती है। अभी किर्गिस्तान आ गया, ये कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, इन कंट्रीज़ में जो MBBS है पाँच पाँच साल की है। इनमें भी जाना चाहते हैं तो आपकी हम हेल्प कर सकते हैं। वहाँ की हम फीसेस भी आपको एंड डिस्क्लोज करके देंगे। ऐसा नहीं कहेंगे कि वहाँ पे भी दो हज़ार डॉलर दो, यहाँ पे भी पाँच हज़ार डॉलर दो। नेवर एवर। जो एक्चुअल फीसेस आएंगी, जो यूनिवर्सिटीज़ ने अपनी वेबसाइट के ऊपर लिखा है वो आपको मैं बताऊंगा, और वहाँ पर जाने के बाद जो भी आपके एक्सपेंसेस है क्या होंगे वो मैं आपको बताऊंगा। आपने उसके बाद डिसीजन लेना है। लोग तो सिर्फ झूठ बोल के बच्चे के डॉक्यूमेंट ट्रांसलेशन करने हैं रशियन लैंग्वेज में, बच्चे का वहाँ से कोरियर आना है, इनविटेशन के हमें पैसे दे दीजिए, बच्चे की वहाँ जाके मेडिकल होना है पाँच साल का, उसके पैसे दे दिए, ऐसे ही पैसे एड़ रहे हैं। इवन जो बच्चे मेरे ऑलरेडी MBBS कर रहे हैं फॉरेन कंट्रीज़ में, उनको भी पता चल जाएगा कि जो मैं बोल रहा हूँ फैक्ट बोल रहा हूँ या गलत बोल रहा हूँ, या मैं झूठ, मैं सच बोल रहा हूँ या झूठ बोल रहा हूँ, क्योंकि उनको भी मालूम है कि बहुत ज़्यादा ओवर चार्जेस करते हैं कंसल्टेंट सिर्फ इसी के नाम पर कि MBBS की डिग्री बहुत बड़ी है। तो अगर आपने किर्गिस्तान में भी जाना है तो उसमें भी हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। फिर हमारे पास आता है मोल्डोवा, चिसनाउ इसकी कैपिटल है। मोल्डोवा में जाना चाहते हैं तो Crown Immigration वहाँ की डायरेक्टली पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में उसका एक्सक्लूसिव एग्रीमेंट किसी के साथ नहीं है, वहाँ पर एडमिशन करवा सकते हैं। मोल्डोवा भी आने वाले टाइम में यूरोपियन कंट्रीज़ में ज्वाइन करेगी, लेकिन आज की डेट में यूरोपियन कंट्रीज़ में ज्वाइन किया नहीं है, लेकिन वहाँ के सिटीजन को यूरोपियन कंट्रीज़ में जाने के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, without visa they can travel. तो मोल्डोवा की जो स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी है उसमें हम आपकी एडमिशन करवा सकते हैं। उसकी जो ईयरली फ़ीस है वो सिक्स थाउजेंड समथिंग है यूरो की साल की। मोल्डोवा हो गया, रोमानिया हो गया, ये सिस्टर ब्रदर है, दोनों कंट्रीज़, दोनों कंट्रीज़ वाले सिटीजन्स के पास दोनों कंट्रीज़ के पासपोर्ट है। रोमानियन लैंग्वेज वहाँ पर चलती है। रोमानिया की भी पब्लिक यूनिवर्सिटी जिनका रोमानिया में एडमिशन नहीं होता तो वो मोल्डोवा को भी देख सकते हैं। उसके बाद आ गई हमारी प्रमोटेड कंट्री यूक्रेन। ये जितनी भी मैं कंट्रीज़ बता रहा हूँ, दीज कंट्रीज़ है रशिया से स्प्लिट हुई कंट्री, लेकिन यूक्रेन को लोग यूरोप के नाम पर झूठ बोल के भेजते हैं कि वो यूरोपियन कंट्रीज है, यूरोपियन में जाके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, बहुत जगह वहाँ से यूरोप जा सकते हैं। बिल्कुल झूठ है, सुन लें बच्चे भी पेरेंट्स भी, जो आपको यूरोप कह के यूक्रेन बेच रहा है वो आपको बेवकूफ़ बना रहा है, बुद्धू बना रहा है, उनसे तो बिल्कुल उससे काम मत कराएं। जो फैक्ट होगा मैं वो बताऊंगा, उसके बाद आपने डिसीजन लेना है। तो यूक्रेन में भी आप जाना चाहते हैं, यूक्रेन में हमसे सस्ती कोई फीस प्रोवाइड नहीं कर पाएगा, ये हमारा अपना चैलेंज है। आप किसी की भी कोटेशन ले आइए, क्योंकि जितनी भी मैं ये वीडियोस बनाता हूँ, इस वीडियोस को देखने के बाद वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ भी हमें अप्रोच करती हैं, जो अच्छे अच्छे रिप्रेजेंटेटिव हैं, जो एक्सक्लूसिवली डील कर रहे हैं, वो भी हमें अप्रोच करते हैं कि ये कंपनी बहुत अच्छा काम इस इंडस्ट्रीज़ में कर रही है, वो हमें अच्छे प्राइस प्रोवाइड करती है कि हाँ आपको इस प्राइस में हम आ, आप काम करिए। तो आपने यूक्रेन में भी जाना है तो हम बेस्ट से बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ में जो आप कहेंगे उसमें हम आपका हंड्रेड परसेंट एडमिशन और यहाँ से वीज़ा करवा कर देंगे। तो उसके बाद हमारे पास जो मेन उसका बाप है सबका, रशिया है।
उनमें अगर आपने जाना है तो रशिया में तो हमारे पास बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं। अभी कल मैंने वहाँ की जो लीडिंग यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो वहाँ की रशिया की लीडिंग 16 यूनिवर्सिटीज़ हैं, उसकी इन्फॉर्मेशन अपने Whatsapp ग्रुप के अंदर डाली थी विद फीसिस। तो उनमें भी जाना चाहते हैं तो हम सिर्फ 10 या पंद्रह हज़ार रुपया लेकर, तो जो सर्विस चार्जेस आप डिसाइड करें क्या देना चाहते हैं Crown Immigration को, वो ही ले लेंगे हम आपसे। आप एक बार हमारी सर्विस लेकर देखें, आपको मैं बार बार बता रहा हूँ, बात जाना तो किसी और के भी थ्रू है, तो एटलीस्ट हमारे थ्रू जाएं, आपके पैसे भी सेफ हो सकते हैं। आप दो दो लाख ढाई ढाई लाख दे रहे हैं, वो आपके सेफ हो सकते हैं, तो उसमें भी हम आपको भेज सकते हैं। फिर तजाकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है, इन कंट्रीज़ में भी जाना है, उज्बेकिस्तान है, तो यहाँ पर भी भेज सकते हैं। लेकिन मैं ये छोटी छोटी कंट्रीज़ को रिकमेंड नहीं करता, इनमें जाने का फ़ायदा नहीं है। जहाँ पे पॉपुलेशन नहीं है, पेशेंट नहीं है, तो उन कंट्रीज़ में कोई भी फ़ायदा नहीं है MBBS करने का। लेकिन प्रमोशन ही एजेंटों ने ऐसी कर दी हुई है, लोग पागल हुए पड़े हैं, जाना ही जाना है, वहाँ पर ये बेनिफिट है वो बेनिफिट है, तो फिर जाना है तो मैं भी भेजूंगा आपको, लेकिन आई नेवर एवर रिकमेंडेड कि आप छोटी छोटी कंट्रीज़ में जाएँ। तो अगर आप रशिया की किसी भी कंट्री में जाना चाहते हैं, जो 12 कंट्रीज़ मैंने बताई हैं, तो Crown Immigration इन सब में एक्सपर्ट है। हमारी फिजिकली इन कंट्रीज़ में विजिट है और मैं फिजिकली कम से कम 30 से 35 कंट्री वर्ल्ड की ट्रेवल्ड किया हुआ हूँ, घूमा हुआ हूँ, देखा हुआ है सिस्टम, और हम ऑलवेज ही ट्रुथफुल इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करते हैं। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है study in MBBS in foreign countries, तो आप एटलीस्ट Crown Immigration का ओपिनियन जरूर लें। Crown Immigration आपको बेस्ट से बेस्ट ओपिनियन प्रोवाइड करेगा, उसके बाद आप अपना डिसीजन लें। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.